शायद वो कहानी आपने भी सुनी होगी जब महानवे ग्यानिक न्यूटन पेड़ के नीचे बैठे थे और उस दौरान उनके सेर पर एक सेब आकर गिरा था। उसी समय से इंसानी जगत को कुदरत के इस महाशक्तिशाली गुर्थवा कर्शन बल का ग्यान हुआ। उस समय न्यूटन ने लोगों को चौकाया था और आज हम आपको चौकाएंगे। क्योंकि हम दिखाने जा रहे हैं दुनिया भर की वो जगहें जहां खुद कुदरत अपने इस नियम को तोड़ती हुई नजर आती है। उससे पहले ऐसे ही और रॉमांचिक वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल प्लेनेट और्थ इंडिया को सब्सक्राइब करना न भूलें। हुवर डैम निवाडा के एरिजोना में बना ये विशाल डैम कुदरत को चौनौती दे रहा है। क्योंकि गुर्थवागर्शन जैसा कोई बल यहां काम ही नहीं करता। ये नजारा आप आसानी से देख सकते हैं कि जिस पानी को नीचे गिराने पर नीचे गिरना चाहिए, नजाने क्यों ये नियम यहां उल्टा पड़ जाता है। बहुत से वेग्यानिकों ने यहां कई वेग्यानिक परिक्षन किये, लेकिन इस रहस्य की गुत्थी आज भी अंसुल जी ही है। रहस्य में जर्ने। दुनिया भर के अलग-अलग स्थानों पर कई ऐसे जर्ने पाए गए हैं, जहां का पानी जमीन पर गिरने की वज़ाए, वापस उपर की तरफ हवा में ही उड़ने लगता है। ये सभी जर्ने गुर्तवाकर्शन बल के सभी नियमों को तोड़ते हुए नजर आते हैं। कुछ व्यग्यानिकों का मानना है कि जर्ने की नीचे हवा के तेज प्रवाह की वज़े से पानी नीचे जाने की बज़ाए उपर की तरफ उड़ने लगता है। हम आपको बता दें कि ऐसा ही एक जर्ना भारत देश के पुणे में भी है जहां ठीक ऐसा ही नजारा देखने को मिलता है। सेंटा क्रूज मिस्टरी स्पोर्ट कैलिफोर्निया में भी एक ऐसी जगह है जहां न्यूटन के गुर्तवा कर्शन बल के नियम काम ही नहीं करते। आप देख सकते हैं कि अगर कोई इस तरह से तिर्चा भी खड़ा हो जाए तो भी वो नीचे नहीं गिरता है। इस बॉल को फोर्स देने के बाद इसे दोनों दिशाओं में एक समान गती से बराबर दूरी तक जाना चाहिए। लेकिन यहां भी इसका उल्टा ही नजर आता है। इस जगह को सबसे पहले जोर्ज प्रेथर ने सन 1949 में खोजा था। उसके बाद से ये आज तक लोगों के दिमाग को यूँ ही चक्रा रही है। तो यही है वो रहसे में जगहें जहां ना जाने क्यों खुद कुदरत ही अपने नियमों को लागू करना भूल गई है। आज अगर खुद नियूटन भी जिन्दा होते तो शायद दे भी अपने दिमाग को चक्राने लग जाते। अगर खुद नियूटन भी जाते।